जो सौबार हनमान चालीशा का पाठ करता है चालीश दिनों तक बहुत ध्यानी से सुनना है ब्रह्म चरिका पालन करके स्वपोसी अपने हाथ से भोजन बनावे नक्षिक नाखून और छोर कर्म ना करे नाखून काटे ना छोर कर्म करे ना एक इस्थान पर बैठ कर चालीश दिन तक जो सौसो बार हनमान चालीशा का पाठ करता है हमारे पुझ पाद गुर्देव स्री सन्यासी बाबा का कहना है कि चालीश दिन के अंधर श्री हनमान जी बटुक रूप में ब्राम्वन रूप में आकर किदर संदेते हैं